दोस्तों रूस और युक्रेन के बीच जंग जारी है। हालात इतने बिगड़ चुके हैं कि दोनों देशों के बीच सुलह की उम्मीद भी नहीं नजर आ रही है। रूस ने युक्रेन में जो तबाही मचाई है उसमें दुनिया का सबसे बड़ा विमान भी शामिल है। उक्रेन SSR में डिजाइन किया गया था, उस वक्त अमेरिका और रूस के बीच तनाव चरम पर था, इस प्लेन को युक्रेनी भाशा में म्रिया नाम दिया गया जिसका मतलब, सपना होता है, N-225 का डिजाइन बूरान स्पेस शटल को ले जाने के लिए तैयार किया गया था, का इस्तेमाल भारी सामान धोने में होने लगा, विमान ने अपनी पहली उडान 1988 में भरी थी, इसका कुछ समय तक इस्तेमाल आर्मी के जवानों ने किया था, जिसे बाद में इसका इस्तेमाल कई देशों तक राहत सामगरी भेजने में किया जाने लगा, यह विमान 640 टन का भार उठा सकता था, इसने प्रहली बार उडान 1988 में भरी थी, दुनिया के इस सबसे बड़े विमान का इस्तेमाल पढोसी देशों में आपदा के समय खादे सामगरी बाटने में किया जा चुका है, कोरोना महमारी के शुरुआती दोर में इसका इस्तेमल वाइरस से प्र चाई से ले जाया गया था, विमान ने चारों टैंक्स को 1000 किलोमीटर दूर 763.2 किलोमीटर प्रतिगंटा की गती से पहुँचाया था, एंटिनोव एन 225 म्रिया ने 11 जून 2010 को दुनिया का सबसे लंबा एर कारगो उठाया था, यह 130 फीट लंबा विंट टर्बाइन ब्ले जुटा है जो उसके लिए मजबूती बन सकता है, इसलिए रूस युक्रेन के सैनिट हिकानों को बर्बाद करने में जुटा हुआ है, रूस ने युक्रेन के होस्टो मेल एर फील पर अपना कबजा किया है, एंट 225 वही पर रिपेरिंग के लिए खड़ा किया था, इस तर को खोने और देश में तबाही मचने के बाद भी युक्रेन के लोगों का कहना है कि हम हारेंगे नहीं, फिर से नया बिमान बनाएंगे, वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद, दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले